नमस्कार दोस्तों चलिए दोस्तों रिजिनिंग के प्रस्ण सालव कराते हैं यहां से देखिए 86 नंबर आपके शुरू होते हैं लिखा हुआ यहां दिये गए वेन आरेग में एक खेल प्रतियोगिता में भाग लेने वाले चात्रों की संख्या की रिपोर्ट दी गई है के यहां पर देखिए दो खेल अगर हम लेते हैं कमसे कम अंगर इन दोनों खेल केंगर हम बात करते हैं ये वाला और ये वाला, इनके बीच में आप एक नमबर देख रहे हैं, 9, ऐसे ही, अगर इन दोनों की अगर हम बात करते हैं, ठीक है ना, अगर इन दोनों की बात करते हैं, ये हमारा कितना आ जाएगा, ठीक है न, ये 5 हो जाएगा, ये 8, ये हमारा कितना लिखा हुआ था, एक बार और देख लेते हैं, ये 6 लिखा हुआ था, ठीक है न, तो हमें करना क्या है, ये जो नंबर्स है, कम से कम ये वाला, और ये वाला, ये वाला, और वाकि ये भी, ये भी हमारा आ जाएगा, कम से कम दो बोला है, दो तो आई रहे हैं, इनको भी जोड़ लेंगे, टोट सेवे नंबर, निमने लिखे चार बिकल्पों में से एक का चयान कीजिए, जो दूसरी जोड़ी को दी गई पहली जोड़ी के समरूप है, अब यहाँ पर देखिए, सरकल के गर हम बात करते हैं, सरकल हमारे इस तरीके से होता है, ये जो बांडरी होती है न, इसी वो बोलते बलब सरकमफ्रेंस, ठीक है न, इसी प्रकार, अगर हम पॉलिगन की बात करेंगे, ये सरकमफ्रेंस एक तरीके से मान सकते हैं, पैरी मीटर ही तो हुआ, इसी प्रकार, पॉलिगन का क्या वह जाएगा, पैरी मीटर, इसका सही जवाब होगा, आपसा नंबर पहला, चलिए अगिला प्रस्ने देखते हैं, यहाँ पर देखिए, अब धारणा से लिलेटेड है, लिखा हुआ है, प्रस्न में एक कथन और उसके दो तरक हैं, फर्स्ट और सेकेंड दिये गए हैं, आपको ये तैय करना है कि दिये गए तरकों में से कौन सा तरक मजबूत और कौन सा त तरक कमजूर है, कथन लिखा हुआ है, क्या ग्रेजुएशन करने वाले छात्रों को अच्छी बित्ती सिच्छा दी जानी चाहिए, ताकि वे अपने बविस में आधिक खुसलता से धनका प्रवंद कर सकें, तरक देखिए हां, बिल्कुल सही दोस्तों, हां सभी छात्रों म मुल्भोत वित्ती प्रवंधन कौसल की कमी है, नहीं, जब किसी किस्सा कानून ये विल्कुल ये वाला नहीं होगा, इसका सही तरक फस्ट वाला ही हो जाएगा, केवल तरक फस्ट मजबूत है, चलिए दोस्तों, अगला प्रशने देखते हैं, यहाँ पर देखिए लिखा 18 वर्स की आयू तक पहुंचने के बाद लोग मतदान कर सकते हैं, पूर्ण धाना क्या हैं, सोतनतर साफ पहले कोई मतदान प्रक्रिया नहीं थी, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इन्होंने आईसी कोई बात नहीं बोली, इतना सिर्फ बोला है, इस देश में 18 वर्स की आय बेस में बोला है, यहाँ पर लिखा B, यदि कथन में केवल पूर्ण धर्णा, इसके लिए B हम बताएंगे, बी देखिए, कहाँ पर लिखा हुआ है, यानि आपसा नंबर पहला हो जाएगा, चलिए दोस्तों, अगला प्रशन बताईए, इसको देखिए 90 नंबर, लिखा ह हुआ है, हमारा नीची इस रंकला दी गई है, और पूछा गया है, विकल्पों में से उत्तर को पैचानिए, और कौन सा हमारा होगा, सभी लोगों के जवाब आप भी रहे हैं, चलिए, इसका अंसर बताईए, क्या होगा, हाँ, सभी लोग इसको अंसर दीजिए, यहाँ प चोटे वाले कहां पे छूरा है, यानि यह वाला, यानि बी नमबर, तो इसका जो सही अंसर होगा, क्यों सा हो जाएगा, बी हो जाएगा, बी देखिए, आपसन में कहां लिखा हुआ है, आपसन में चौथा लिखा हुआ है, यानि टीक हो जाएगा, चौथा नमबर, तो कितना बचा? 3-4 भाग में अगर एक भाग भैगा तो कितना भाग बचेगा रिमेनिंग? 3-4 इसी का 3-4 निकाल लेंगे तो कितना आ गया? 1.500 बटे कितना आ जाएगा? 4-1.500 में 4 का भाग देंगे यानि 357 लीटर इसका सही जवाब होगा आपसा नमबर पहला चलिए इसका बताईए, ये सीरीज का प्रसने लिखा हुआ है, 5-15 इस तरीके से लिखा हुआ है अब आप देखिए, 5 तरीका होता है, 15, 15 तरीका होता है, 135 इसी प्रकार 135 का हम 3 गुना करेंगे 35, 15, 39, 10 3 एकम 3, 4, 405 यानि इसका जो सही जवाब होगा आपसा नमबर 4 था अगला प्रसने देख यह लिखा हुआ है यहाँ पर लिखा हुआ है आप पूर विक और मुह करके खड़े हैं आप 10-4 वर्त दिसा में 100 डिगरी और फिर 22 वर्त दिसा में 145 डिगरी घुमते हैं अब आप किस दिसा की ओर देख रहे हैं यहाँ पर देखिए डारेक्शन पहले हम आपको बना देते हैं डारेक्शन आपको पता ही होगा यह हमारा होता है पूरा विए होता है पस्चिम और पस्चिम होगा यहाँ पर क्या होगा दच्छिड और पूर्व होगा ठीक है ना चलिए आगे देखिए लिखा हुआ है आप मूँ पूर्व की ओर करके खड़े हुए हैं यानि इस तरह हम मूँ करके खड़े हुए हैं तरिकम जहांद लिक्तरनों घ्राओं हाल करें यहीं तक हो रहा है 45 यह तक हम पहुंच जाएंगे तक है तो यहाँ तक हो चुगा था है यह हमारे इतना एंगल 45 होता है यानि 45 यानि सो हो चुगा है इस तर्चरा यहां पे और आएंगे तो पूछा गया है आपकी दिशा की ओर देख रहे हैं ब्हां यह यह दिसा हमारी उत्तर पूर्व हो जाएंगी जिनका भी उत्तर पूर आ रहा है docs बिलकुल सथ जवाब दे रहे हैं जिन्होंने किक क्या है बिलकुल सभी है अगला प्रस्ण थीक है ना आगे देखते है ती की कहीं चर्चा हो रही यह ठीक है ए न गण b ए यह देखें ओर देह कि ए मरा टीई Fahad यहां पर नहीं इस तरीके से हम बता सकते हैं यहां पर देखिए एक और वड़ जी आया यह यह भी नहीं होगा इसका सही अंसर होगा आपसा नंबर पहला चलिए अगला प्रसने देखते हैं 111 नंबर लिखा हुआ यहां पर देखिए लिखा हुआ यह दि उत्तर पूर्व को पस्यम कहा जाता है दच्छिड पूर्व को उत्तर कहा जाता है दच्छिड पस्यम को पूर्व कहा जाता है और उत्तर पस्यम को दच्छिड कहा जाता है तो दच्छिड को क्या कहा जाएगा सबसे पहले हम direction को बना लेते हैं यह आपको पता होगा पूर्व होता है यह पस्चिम होता है यह आपका उत्तर होता है और यह आपका दस्चिड होता है ठीक है ना यहाँ पर इस तरीके से भी आपको पता होगा यह क्या होता है दस्चिड पूर्व होता है और ये हमेशा दस्षीट पस्षिम बोलते हैं इसको और इसको बोलते हैं उत्तर पस्षिम और ये होता है उत्तर पूर्व आप देखिए कोशन पढ़ते हैं कोशन में बोला गया उत्तर पूर्व को पस्चिम कहा जाता उत्तर पूर्व हमारा यह है और इसको पस्चिम कह रहे हैं यह कितना डिगरी के एंगल होगा टोटल आपको पता होगा यह 90 होता है यहां तक यह 45 यानि 135 135 हमारा कैसे घूम रहा ह एंटी कलागवाइज 135 एंटी कलागवाइज घूम रहा है अब हमें पूरा कोशन पढ़ने के जरूरत नहीं है ऐसे प्रशनों को हमने इसके पहले जो प्रिविएस वीडियो कराया था उसमें बताया था कैसे करते हैं दच्छिड को देखिए इस टाइब की खुब सवाल हम पर पहुँच गया यह हमारी डारेक्शन काँ सी है उत्तर पूर्वे इसका सही अंसर आपसान नंबर बी उत्तर पूर्वे होगा चलिए अगला प्रशने देखिए लिखा हुआ है यद ए और बी दो सेटिया समुच्छे हैं तो ए यूनियन ये सौरी इंटरसेक्शन का अगर यहां पर यह जाए लगा हुआ है यह ने लगा हुआ तब हम अंसर बताते ए लेकिन डैस लगने की वज़ह से यह फाई का काम करेगा ठीक है ना इसका सही अंसर होगा आपसान नंबर तीसरा यानि फाई चलिए अगला प्रशने देखिए लिखा हुआ है एक लिख रहा है यहां पर फोन लिखा हुआ है यहां पर F है R और S L और यह Q लिखा हुआ है आप ध्याद से देखिए एक बाद F पी के बाद Q यानि जस्ट पी के बाद की वाता है एक जोड़ेंगे एक बाद F आता है बागी में इन में भी कुछ न कुछ इनका डिफरेंस लिखा हुआ है यानि यू M B E R ठीक है ना अब देखो आल लिखा यानि आर के आर इधर ना इधर क्या आएगा एस आएका की नहीं आएगा इधर ओ आएगा यानि शूरू में एस आना चाहिए लास्ट में ओ देखिए कहीं लिखा हुआ है आपसा नमबर B पूरा चेक करने करें के जरूरत नहीं है प्रूपल यहीं से हम पता कर लेंगे इसनिंग में यही होता है कोडिंग में थोड़ा सालव करने से हमें अंसर पता चल जाता है यहाँ पर पूछा गया sCF बताइए 4,56,24 क्या sCF होता क्या है वो बड़ी सिबडई संख्या जो दीगे संख्या को विभाजित कर सकती है यहाँ पर 24 से देखेंगे भाग देगे तो नहीं कटेगा ठीक है न या तो आप इसका difference लेगे और छोटी संख्या हो जाएगी और हम भाग देगे चेक कर लेंगे या तो दोनों में चेक कर लीजिए ठीक है न आपके पास कई आपसन है लगाने के चलो इसकी difference ले ले लेते हैं चार चार में घटाएंगे दो आएगा पाँच आएगा ठीक है न दो 252 क्या 24 काट पाएगा बिल्कुल नहीं काट पाएगा बारा काट पाएगा बिल्कुल बारा दुनी 24 बारे कम बारा बड़ी से बड़ी संख्या सबसे बड़ी वाली पहले चेक किया यह नहीं काट पाया बारा से काट पाया इसका मतलब बाई आपसन से लगाएंगे आपसन करेंगे 9 गुड़े 9 यानि 81 फिर 84 बार एक गुड़े एक करेंगे यानि लास्ट डिजिट हमारा एक आएगा इसका सही अंसर होगा आपसा नंबर सी होगा चलिए अगला प्रसने देखते यदि आज ये कलेंडर का प्रसने इस टाइप के भी हमने प्रिविएस वीडियो पर बहुत सारे कोशन कराए थे यदि आज सनिवार है तो 27 दिन के बाद सब्ता का कौँ सा दिन होगा अब देखिए 57 दिन के बाद पूछा हमें करना क् हम 57 में सीधे 7 का भाग देंगे जो भी हमारा से सफल आएगा एक आया और डे आया यानि एक इसी के आगे जोड देंगे सनिवार के आगे एक दिन क्या होता रभी वार इसका सही अंसर होगा आप सा नमबर पहला अगला देखिए निमली खित में से काउंसर विकल पे दूसर और ऑने सी चलो इसको छोड़ीये यहां पर देखिए सीड़िया हां यहां से देखिए सी के बाद क्या आएगा डी एएफ ठीक है ना इसके बाद जो भी नमबर लिखा होगा यानि आई ये जे केल विल्गूल आरा रहा है जे केल और देखे कर लो एक बाद क्या था आ सा है सी उत्तर आकरत समस्या आकरत में दी गई आकरतियों की स्रंखला को पूरा करेगे अब आपको देखिए यहाँ पर बताना है कौँ सा हमारा होगा सबी लोग ध्यान से देखिए और इसका अंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए देखिए जिनका सही है अच्छी बात है जिनको नह आया वह अपना अंसर मिला लीजिए यहाँ पर देखिए इसको हम अगर किलाक वाइज गुमाते देखो एक खाना यह घुमा फिर इधर गुमा इसका मतलब यहाँ पर काला आना चाहिए काला कहा पर यहाँ पर थोड़ा लाइन की संख्या बिगन लेते हैं यहाँ पर कितनी चलिए अगला प्रस्ण देखते हैं बहुत ही सिंपल था इस टाइप के भी हमने प्रस्ण कराए थे यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है यदि आज सुक्रवार है तो 98 के दिन के बाद सब्ता काउंस दिन होगा इसमें कुछ करना ही नहीं था साथ से भाग देंगे सुमित आखरी से सुमित आखरी से लिखा हुआ है सत्रवे इस्थान पर है तो रभी की जो रहेंग है प्रथम इस्थान से क्या होगी अब देखिए टोटल हमको पता है 49 चात्र है कितने 49 हैं लिखा हुआ है रभी जो है सुमित से साथ रहेंग आगे यदि सुमित आखरी से सुमित माल लो आखरी से सत्रवे नंबर पर है कितने नंबर पर है सत्रवे नंबर पर है मतलब आखरी से लिखा है ना आखरी से ठीक है यह सत्रवे नंबर पर है आखरी सत्रवे स्थान पर है और लिखा रभी जो सुमित से साथ अंग साथ अंग का मतलब यह हुआ कि साथ रें आगे यानि साथ रेंग आगे ठीक है ना दाए साइट से देखो कि 17, 17, 24 हो गया कितना हो गया चावीस टोटल पता है 49 पूछा गया है रभी का प्रत्राम इस्थान से क्या होगा इसमें इसको घटा के क्या करते हैं एक जोड़ देते हैं इसो घटाएंगे तो कितना आएगा 49 40 में 24 गटाएंगे तो 9 में 4 गया 5 यानि 15 आएगा इसमें से एक जोड़ा भी जाता है ठीक है ना आपके फार्मूला पता होगा जब भी निकाला जाता एक छोड़ से तो 15-16 इसका सही अंसर होगा आपसा नंबर तीसरा यानि C नंबर हो जाएगा चलिए अगला प्रस्न प्रस्न देखते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है हमारा दिये गए सब्दों को सार्थक अनकुरम में ब्यवस्थित करना है अब देखिए कैसे ब्यवस्थित करेंगे सबसे पहले क्या होता भारती पासपोर्ट फिर उड़ान होगा प्र प्रवासन होगा फिविशुकफ जीत इसका हो जाएगा सीरियल से इसका आफसान नंबर कौन सा ही होगा डी होगा एक दो तीन चार पांच चलिए अगला प्रस्न देखिए पूछा गया था चार बिकल्पों में से बिसम काउंट सा अब देखिए बिसम बताना यहाँ पर डालर का दो हैज है दो हैज एक डालर द साइन बन गया यानि सबसे पूछा गया बिसम काउंट सा होगा आफसान नंबर डी बहुत ही सिंपल प्रस्न था यह अगला देखिए लिखा हुआ है चार बिकल्पों में से एक बिसम है आपको बताना बिसम काउंट सा है यहाँ पर एक डिजिट है और दो सिंबल यूज कि जाता है तो मिकी जो है चलो इसको थोड़ा हम करके आपको दिखा देते हैं यह देखिए यह रिनी है समझेगा ध्यान से यह रिनी ऐसी समझ लिए इसी पर समझा देते हैं दोगो इसी में समझ यह यहाँ पर देखिए दोस्तों यह जो लिखा है ना रिनी मिकी और सुकी ठ लिखा हुआ है all are different ठीक है ना और इसी प्रकार लिखा हुआ है सुकी लुसी और डेनी का लिखा हुआ है all get together अब देख। हमें पूछा किसका गया है खोसन पूछा क्या गया पहले ये देखते हैं लिखा हुआ है Lucy कोड बताइए अब देख। लुसी वाले पहुचेंगे Lucy कह हुमारा Lucy को बताएगा पाकि और कोई तो Common है नहीं इन दोनों में चेक कर लो इसमेयां यहाँ पर भी है। पर भी यह गेट डिपनेंट कोई दिक्कर नहीं इसी का पूछा गया कुछ भी नहीं करना था लूशी में हमने कॉमन देखा आल है इसका मदब 100% हम से ओर हो गए कि लूशी के D, E, S के सबसे पहले इनका कोड देखिए D का हमारा कितना होता है 4 होता E का क्या होता 9 होता है S का हमारा कितना होता है 19 होता है ठीक है ना S का 19 होता K का हमारा 11 होता है अब देखिए यहाँ पर जो इन्होंने लिखा है ना D, D का यानि D लिखा सही है यानि सिंगल डिजिट में लिख रहे हैं अब यह डबल डिजिट में लिखा हुआ है इनको पहले सिंगल में बनाएंगे सिंगल में कैसे बनाते हैं जिनों ने भी यूनीट डिजिट पढ़ा हुगा सम डिजिटल सम्तों कर लेंगे 9 और 1 को जोड़ेंगे तो कितना आएगा 10 10 के बाद अब 1 और 0 को फिर जोड़ेंगे तो कितना आएगा 1 0 को जोड़ेंगे तो कितना हमारा आएगा 1 कितना आएगा 1 देखो हमारा 1 कोड है तो होता है कि नहीं होता उसी प्रकार एक और एक को जोड़ेंगे दो, दो हमारे B का कोड होता है कि नहीं होता है, उसी प्रकार अब देखिए, इसको भी हमें लिखना था, P, R, O, D को अब देखिए, वैसे तो आप जानते हैं, P का कोड, ठीक है न, P का कोड हमारा कितना होता है P का कोड होता है, 16, ठीक है न, 16 होता है, R का कोड हमारा 18 होता है O के कोड की बात करते हैं, तो 15 होता है, ठीक है न, और D, D तो हमारा रहेगा ही Last में D हमारा रहेगा ही, D का हमारा 4 होता है, अब इनको single digit में बनाना है च्छाई एक कितना होता है साथ साथ नंबर कोड हमारा किसका होता जी का होता किसका होता जी का साथ कोड जी का होता इनको जोड़ेंगे आठ एक नो नो कोड हमारा किसका होता है आई का होता यानि जी के बाद हमारा आई आएगा पांच और एक जोड़ेंगे छह, छह हमारा एप का होता है, डी तुलास्ट में रहे गई, देखिए कई आपसान लिखा हुआ, जी आपसान नंबर, तीसरा साही होगा, इसका C नंबर, चलिए अगले प्रस्ण की तरफ गड़ेस नंबर, गड़ेस नीता का भाई है, सोनल संद हो गई, यानि भाई बहन हो गए, ठीक है न, यह भाई बहन मान लेते हैं, आगे लिखा हुआ है हमारा, सोनल संदीप की बहन है, सोनल जो है संदीप की बहन है, चलिए आगे पढ़ते हैं, लिखा जो कि रीता का बेटा है, यानि रीता और नीता क्या है, बहन है, इसका जो है इसका बेटा है रिता का ये इसी के बहन हो गई सोनल ये कौन हो गई बहन हो गई यानि ये सोनल हो गई ठीक है ना सोनल बहन हो गई अब कोसन में पुछा गया है सोनल सोनल की चाची कौन है ठीक है ना सोनल की चाची कौन है अब देखिए सोनल की चाची कौन होगा तो च चाची कौन हो जाएगा इसका चाची हाँ ये वाली हो जाएगी ठीक है न मौसी यानि चाची इसका सही अंसर होगा नीता यानि आपसा नंबर भी हो जाएगा चलिए अगला प्रशने देखते हैं यहाँ पर लिखे पूछा गया था नीचे दी गई अच्छरों की सरंखला मे बाई ओर से तीसरे अच्छर और दाई ओर से चावते अच्छर के बीच में कितने अच्छर हैं ठीक है चलिए देखते हैं इसका असर क्या आना चाहिए सबी लोग कमेंट सेक्सेन में इसका भी अंसर दीजिए नीचे दी गई अच्छरों की सरंखला में बाई ओर से तीसरा अच्छर के आया और आगे लिखा हुआ है दाइं ओर से दाइं ओर से चावथे अच्छर यानि चावथा चरिए इनके बीच में देखिए कितने अच्छर हो रहे हैं एक दो तीन चार पांट चैस साथ आठ नौ यानि नौ नमबर इसका सही अंसर हो जाएगा हमारा आपसा नम पूरा कंप्लीट हो गया फिर इतना इपर पिर आ गया अब जब अगली बार आएगा तो पूरा या थे भार जाएगा यानि आपसा नमबर कर देखिए कहां पर है आपसां नमबर डी यानिडी ही रहेगा चलिए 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 उल्कष नमबर 130 देखते हैं लिखा वा यार इसमें एगी लोग जीतेगा रानी तो लिखा है तो बिजेता दूसरी धावक को इतनी बार पार कर लेगी ठीक है जब इस टाइप का सवाल हो सबसे पहले टाइम तिन का सेम रहेगा तो स्पीड का रेशियो क्या है दस अनपाते नो अगर हम डिस्टेंस की बात करते हैं तो व मीटर लिखा हुआ यह एक हजार तो यहां पर देखिए जो एक राउंड हमारा है वो 800 मीटर का है तो इसका यह मतलब वह दस अनपाते नो तो लिखा ही था स्पीड का तो अगर इनके बीच में अगर हम डिफ्रेंस देखें तो कितने को हो रहा है एक हजार अनौ सो में यान 8 यूनिट का अंतर हो गया यानि इसी में अगर हम मान लेते हैं अगर 1000 ठीक है न एक हजार में अगर 8 यूनिट चलाएंगे तो 8000 हो जाएगा ठीक है न और दोड़ हमारी टूटल 10-10 किलो मीटर की है इसका मतलब 8000 का जो होगा हमारा गयप है यह कितना होगा 700 का तो कहने कि में दूसरे राउंड में तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा 800 में यानि एक ही बार इनका मिलन हो पाएगा एक ही बार तो इसका जो सही अंसर हो जाएगा आपसा नमबर हमारा पहला ही हो जाएगा चलिए अगला प्रशने देखते हैं यहाँ पर लिखा हुआ नेम लिखे चार बिकल्पों में से उसका चैन कीजिए जो दूसरी जोड़ी को पहली जोड़ी के समरूप बनाता है आप देखिए इसको तो आप ऐसी समझ सकते हैं यह जो हमारा लिखा हुआ है 10,49,86 क्या लिखा हुआ है 10,49,86 यहनों ने रिवर्स लिखा एक कल यहाँ प का लगा हुआ है आपसा नमबर तीसरा वजाए का C नमबर चलिए अगला प्रस्न देखते हैं यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है एक पांसा लिया गया है, एक से लेकर 6 तक की संख्या है, उसके फलकों पर लिखी गई है, संख्या 1 और 4 के फलक, एक दूसरे के संख्या 3 वाला फलक, संख्या 6 वाले फलक के विप्रित है, आगे लिखा हुआ है इसके, यहाँ पर आगे क्या लिखा हुआ है, विप्रित है, स पर लिखा हुआ है ना एक से लेकर 6 तक तो होते ही हैं संख्या एक और चार फले के दूसरे के सन्निकट हैं यानि एक जो है और यह चार जो है यह क्या है यह मतलब पास-पास है सन्निकट कह सकते हैं कैसे हैं सन्निकट है हमारे ठीक ना पास-पास यानि Adjection Side है मतलब कह सकते हैं और Question में बोला गया 3 वाला फलक जो है 6 के विप्रियत यानि 3 जो है 6 के विप्रियत है इसका क्या मतलब हो 3 अगर 6 के विप्रियत 100% हमारा Fix हो गया यानि आफसन नमबर दूसरा तो होई नहीं सकता है कि कुछ सन्निकट पूछा गया है और विप्रित तो ये 3 और 6 का विप्रित होता दिखे गा ही नहीं तो इसलिए आपसा नमबर तो हम इसको पहले ही कट कर देंगे आगे देखिए यहाँ पर एक बात इन्होंने और बोला संख्या दो जो है संख्या चार के विप्रित फलक नहीं है अब देखिए एक के विप्रित हमारा क्या क्या हो सकता है एक का भी प्रीद आपका क्या क्या हो सकता है एक का भी प्रीद आपका दो भी हो सकता है ठीक है ना और यहाँ पर दीखे एक का भी प्रीद दो हो सकता है और इसके बाद हमारा और नंबर कौन बच रहा है एक का भी प्रीद दो हो सकता है और 4 का भी विप्रीद, 4 का भी विप्रीद हमारा 5 भी हो सकता है, एक का भी विप्रीद 2 हो सकता है, और 4 का भी विप्रीद क्या हो सकता है, 5 हो सकता है, ठीक है न, 4 का भी विप्रीद 5, क्योंकि लिखा संख्या 2 है, 4 का भी विप्रीद नहीं है, यानि 2 चार का नहीं होगा, यानि ये विप्रीद हो सकते हैं, तो प्रस्ण क्या पुछा गया, काउंसा जोड़ा सन्निकाट फोलों पे होगा, तो ये एक विप्रीद दो है, ये तो है नहीं, चार पांच ये भी नहीं हो सकता, एक तो चार पांच भी नहीं हो सकता, इसका मतलब सही जबाब इसका होगा, आपसा नमबर 14D, जिनका भी 3 और 2 आया है, बिल्कुल सही है, चलिए अगला प्रसने देखते हैं, यहाँ पर देखिए थोड़ा सा पजल टाइप का दिया हुआ है, बागी कोई कठीन नहीं है, लिखा हुआ है Mr. बजाज, Mr. देसाई, ठीक है न, Mr. खान, Mr. परमार और Mr. चो परमार के मंजिलों के बीच, दो मंजिलों का अंतर है, Mr. खान, Mr. चोपडा की ठीक उपर वाली मंजिल में रहते हैं, Mr. चोपडा जिस मंजिल में रहते हैं, उसकी संख्या क्या होगी, अब देखिए दोस्तों इस सवाल में क्या है, यह language में बहुत बड़ा लिखा हुआ है पजल टाइम, बागी कोई कठीन नहीं है, ऐसा करते हैं, यहाँ पर हम पांच मतलब मकान बना लेते हैं, ठीक है, मंजिल, एक, दो, तीन, चार, पांच, ठीक है ना, आगे यहाँ पर देखिए, कोशन को ध्यान से पढ़िए, अलग-अलग मंजिलों में रहते हैं, ठीक है, यहाँ तक हो गया, आगे लिखावा मंजिल दो, और इसी करम तक है, मिस्टर देसाई जो है, मिस्टर देसाई जो है, मिस्टर खान के उपर वाली, माल लेते हैं, मिस्टर देसाई, देसाई को अगर हम माल लेते हैं, यहाँ पर बैठाल देते हैं, तीसे नमबर पर, अगर म नीचे वाली मन्जिल मेरते मिंचर खान और परमॉर के बीच में अच्छा खान या तो परमॉर सब सिव उपर वैटेंगे परमॉर खोंगे उपर यह इसाओ एक मेरी मारे को पुछा हो नंकी संख्या कौई में से चित्रों और कौन से समुच्चा को एक समूख के रूप में वरगी करत किया जा सकता है अब आपको बताना था कौन सा होगा अब सीधे आप ध्यान से देखेंगे एक तरीके से आपका यह रेक्टेंगल टाइप बना रहा यहां लेकिन यहां ने यह तो हमारे एक जैसे ह हो गए ठीक है ना तो पूछा गया कौन सा है 234 यानि आप सा नंबर डी हो जाएगा इसका चौता सही जवाब चलिए इसका भी सभी लो कमेंट सेक्षिन में जवाब दीजिए नीचे दीगे इस रंखला में प्रशने चिन्न को प्रस्तापित करने वाली संख्या हमारी कौन से होगी आप देखिए यहां पर आगर आप सोच रहे होंगे 23 में 5 अंतर है यहां 10 का है तो यहां 15 का होना चाहिए ना लेकिन यहां फिक त्रिससट आना चाहिए ऐसा लाजिक लगाएंगे तो गलत हो जाएगा कभी कभी क्या होता यह जो 3 25 है ना इसी में देखिए इनका जो अंतर है जो इनका योग फलोरा इनी के बराबर होना चाहिए आठ दो दस का अंतर इनके बीच में है की नहीं है इसी प्रकार आठ तीन जोड़ेंगे यानि ग्यारा पांसट और अर्टिस के बीच में अंतर कितने काना चाहिए ग्यारा गयानि हम कह सकते हैं बांसट में से गटा देंगे बारा में 8 गया चार ठीक न और पास में 3 गया दो यानि कितना गया 24 आप म्र पर देखिए नहीं यहां पर जोड़ना होगा सौरी दोस्तों 11 है न गयारा अर्टिस में क्या होगा मैं 28 किया गया थे आफ्ट किया आपसा नमबर B होगा 49, चलिए अगला प्रशने देखते हैं, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है आठ समरूप घं लिये जाते हैं, जि उनमें से प्रतेक विप्रित फलकों के एक जोड़े के लाल रंग, विप्रित फलकों के एक जोड़े हरे रंग, और से दो फलकों के नी नहीं रंग हो सकते हैं, तीन कलर के बात हो रही है, लाल निला है ना, और हरा कौंसा है, यहाँ पर देखिए लाल लिखा हुआ था, और कहां हरा और यह लिला, तो बस कुछ करना ही नहीं था, इसका अंसर हमारा अपसान नमबर तीसरा यानि सी सही हो जाएगा तीन, चलिए पांच दोस्तों के बीच की जाती है, यदि सबसे उचा वाला सबसे पतला है और उचाई के साथ, वजन में ब्रद्धी होती ही, तो दूसरा सबसे मोटा बगतिकावन होगा, यहाँ पर लिखा हुआ है डाली, डाली की जो उचाई है, हमाल लेते हैं, डाली की उचाई है, क आगे लिखा हुआ है चंद्रा के उचाई आनंद से अधिक है यानि या तक आप सभी लोग समझ गया होंगे आगे लिखाओ यह तुलना 5 दोस्तों के बीच की जाती है यदि सबसे कम उचा वाला सबसे पतला सबसे कम उचा वाला सबसे आनन्द क्या है सबसे पतला है तो पूछा गया है और उचाईक के साथ वजन में ब्रद्धी होती तूसरा सबसे मोटा यानि उचायक से ब्रद्धी होगी यानि मोटा हो जाएगा तो दूसरे नमबर पर मोटा कौन साया D यानि डाली होगा इसका सही जबाब होगा आपसा नमबर B जिनका भी B किया है बिल्कुल सही किये है चलिए अगला प्रस्ण देखते है 147 नमबर लिखा हुआ इस स्रंखला को पूरा करने वाली आकरती की पहिचान कर लिए अब देखे कितना सिंपल है यह ऐसे जा रहा है यह ऐसे जा रहा है अगला नमबर कि तरह पाएगा इस तरह पाएगा पीछे की तरफ देखो कौन सा हो गया आपसा नमबर इसका हो जाएगा कौन सा हो जाएगा चौता आप देखी रहे हैं सब कलाकवाईस तरीके घूम रहा है 45-90 डिग्री पे पहले यह गया नीचे अब इधर आएगा यानि आपसा नमबर कौन सा हो जाएगा डी नमबर हो जाएगा इसका चलिए अगला प्रशने देखते हैं यहाँ पर देखिए लिखा ववा एमारा द्रस रंखला को पूरा करने वाली आकरती की पैसान करेए ठीक है आप देखिए इसमें हमें पैसान करके बताना है कौन सा होगा इसी टाइप कर यह भी था और इस रंखला को आकरती क्यों की Chapter बताईए यहां पर देखें ऊपर की तरफ जा रहा पर नीचे की तरफ अगला रोटेशन इस तरफ आएगा यानि कांसा हो जाएगा आपसा नंबर तीसरा यानि सी नंबर हो जाएगा चलिए अगला प्रशने देखते हैं यहां पर लिखा हुआ है सौ तिलियों वाली एक माच यानि 6 का डबल क्या हो जाएगा उलहा तो यहां पर देखें धिशना डबल से चारी हो जाएगा ना तो वैसे ही यहां पर देखिए जितना भी हमारा यह होगा पहले जो गनाब था उसको तो घन बनाए रहे हो अच्छा से फोती है निसमें दो-दो दो-दो-दो गनाब है ना इसको भी जाएगा तो इसका डबल दो जाएगा और एक लंबाई में यूज हो रहा है तो बार्दूर्ण गटाएंगे यहानी इसका अंसर आएगा हमारा 76 नमबर आपसर नमबर 14 वज़ाएगा D चलिए अगला प्रशने देखते हैं यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है हमारा एक तस्वीर के और इसारा करते हुए रमन ने कहा रमन ने कहा तस्वीर में दिखने वाले जो पूरोस मेरी बहन की बैटी के नाना है तो पूछा गया रमन के बेटे का तस्वीर के पूरोस वाले से क्या संबन्द होगा देखिए बहुत यह अच्छा कोसन है यह बिलड रिलेशन का कैसे लगाएंगे यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है रमन एक तस्वीर के इसारा करते हुए रमन ने कहा यह मालोर रमन है रमन ने इसारा करते हुए कहा दिखने वाले पूरोस मेरी बहन यानि इनकी जो यह बहन होगी इनकी बहन की लिखा हुआ है रमन ने कहा तस्वीर में दिखने वाले पुरुस मेरी बहन की बेटी के नाना, यानि इनके नाना कौन हो गए, ये हो गए, इनके कौन हो गए, नाना हो गए, ठीक है ना, मेरी बहन, क्या लिखाता है, मेरी बहन की बेटी, यानि इनकी बेटी के नाना, सौरी, इनकी बेटी के जो ये है, ये, इनकी बेटी के जो नान है ठीक है ना अगर यह नाना हो गए तो यह इसका मतलब राम के रमन कौन हो जाएंगी यह पिता हो जाएंगी ठीक है क्या पूछागा है दिखने वाले पूरुस के क्यार यानि पूरुस का लगे यह कौन लगे पूरुस तस्बीर में दिखने वाले पूरुस का क्या रिस्ता है यानि रमन के बेटे का यह पूरुस जो है दिखने वाले इस क्यार यानि बेटा क्यों लगेगा पोता लगेगा न अब देगे दर्जी जो है सुई के माते हम से सिलता है ना प्लंबर प्लंबर यानि जो भी हम नल लगाते हैं उसके लिए हमें पाना की जरूरत पड़ती है यानि इसका सही जबाब होगा आपसा नमबर बी चलिए अगला प्रसने देखते हैं लिखा हुआ है निम लेखे चार दिया गया है उस सेट का चैन कीजिए जो अन्य सबी सेटों से क्या हो भीनो अब यहां पर देखे 10 होता है भी डबल होता है ना 12 का डबल 24 होता है और इसी तरीके यह 8 का डबल 16 लेकिन यह हमारा क्या हो जाएगा 11 लिखा हुआ है और यह 23 इसका डबल नहीं होगा यानि इस इस पाइटन के दाई अर्ध इससे के समान दिखाई पड़ता अब देखिए इसी एगर हम आधा गर्माल लो तो वार देते हैं ठीक है ना अर्ध इस समान लोगिए इस टाइप को सेब देखिए कहां दिख रहा है आपको अले थोड़ा काटेंगे ना यह बाला दिखेगा बस इसमें सीधे हम बोल देंगे आपसर नमबर तीसरा यानी सी कुछ करना ही नहीं था इसमें रानी तीन दोस्त प्रसासनी कार्याले में अपने फीच के बुक्तान के लिए कतार में खड़े हैं रोहित कतार के आरंबे की नौमी जगह पर खड़ा है ठीक है ना रानी अंत से चौदिमी जगह पर है यहां पर देखिए अंत से चौदिमी जगह पर है यहां रानी आरंबे से लिखा हुआ था बीसमी जगह पर है और उनके बीच में लिखा हुआ चार चात्र है रोहन और रोहित के बीच पांच चातर हैं तो पूछा क्या गया है अगर अगर अदला बदली कर लेते हैं ठीक है ना तो पूछा गया है आरम से पंदलवे स्थान पर कौन होगा अब देखिए इनके बीच में अगर हम टोटल निकालें बीच और चौटल जोड़ेंगे टोट आजाएगा टेइस के बाद आब इसके बाद इनके बीच में भी क्या है तस लोग हमने घटा ती है तेइस लोगों में अब यहां से पूछ रहा है कि जगह बतल लेते हैं यानि यह इधार आएंगे इधार आएंगे चौदवी जगह पहना यहां से कितना हो जाएगा चास नंबर लिखा हुआ नीचे दी गए इस रंखला के प्रसने चिन्लों को प्रस्थापित करने वाली हमें संख्या बतानी है अब देखिए इसको कैसे लगाएंगे यह थोड़ा सिरीज का कोसन है आप देखिए सबसे पहले यहां पर अगर हम आबाद संख्या लेते हैं ठीक है न दो तीन और पांच और साथ कहीं ने कहीं आबाद संख्याओं से पैटर्न पे सवाल जब ना आया करें समझ में तो इनी भी गुणा भाकिया करिए कहीं ने कहीं पैटर्न पता चले जाता है अब यहां पर देखिए दो हमने लिख लिए ठीक है न अब हमें करना क् कितना आएगा? चार, चार में से एक कम कर लेंगे, तो कितना आएगा हमारा? तीन, देखो तीन आ रहाता है, ठीक है न? दो का स्क्वाइर हमने किया, और उस में से हमने क्या कर दिया? एक कम कर दिया, तो 2 का square में से एक कम किया तो हमारा कितना आ गया? 3 आ गया, ठीक है? अब आगे देखिए, अब आगे हम क्या करेंगे? 3 का square करेंगे, ठीक है ना? 3 का square करेंगे, जितना भी आएगा 9 यह जो नंबर आया था इससे multiply करके फिर एक अटाएंगे तो यह हमारा कितना आजाएगा 27 अगली बार हम क्या करेंगे 5 का स्क्वायर करेंगे 5 का स्क्वायर कितना होता है 25 25 के बाद इस वाले नंबर से multiply करेंगे न 9 तरी करेंगे 27 ए 26 यहां पर 26 आया था अगले पैटन पर 7 यानि 7 का स्क्वायर करेंगे 7 का स्क्वायर तो आपको पता है 49 होता है 49 के बाद जो यह नंबर आया है न इससे multiply करेंगे 649 से और फिर last में क्या करेंगे एक कम भी करना है ठीक है न इसको जब multiply करेंगे साल्व कर लेंगे तो आपका इसमें अंसर आजाएगा कौँ सा आजाएगा 31,800 आजाएगा ठीक है न इसका जो सही अंसर आजाएगा 31,800 हो जाएगा आपसा नंबर B इसको साल्व कर लीजिएगा चलिए लाश्ट सवाल देखते हैं 150 नंबर लिखा हुआ है सोनल ने 580 रुपए में 10 कटोरियां और 20 थालियां खरे दी अगर प्रतेक थाली की कीमत कटोरी कीमत से 5 रुपए अधिक है तो एक थाली की कीमत क्या होगी सबसे पहले हम क्या करते हैं कटोरी कीमत मान लेते हैं काटोरी कीमत हमने माली है कितनी है X है ठीक है ना और फाली कीमत क्या बोला है फालीकी कीमत एक कितनी है से पांच रुपbnाय अधिक सोला यानि सोला अगर हमारी क्या है सोला अगर हमारी इसमें कटोरी है तो यहाँ पर थाली पूछा गया सोला पांच इसका सही जवाब हो जाएगा आपसर नमबर तीसरा यानि सी नमबर चलिए दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो सभी लोग लाइक सेर भी कर दीजिए